नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Prime tv और मैं कीर्ति लेकर हाजिर हूं पहाड़ समाचार। बीजेपी ने तीन दिवसीय चिंतन शिविर कार्यक्रम का आगाज कर दिया है। इस शिविर में आगामी विधानसभा का रोड मैप बनाने के साथ ही पार्टी की गतिविधियों में तेजी लाने के लिए कार्यक्रम तय किए जाएंगे। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक ने पत्रकार वार्ता में कहा कि तीन दिन में सात सत्र आयोजित होंगे। इन सत्रों में प्रदेश के राजनीतिक हालातों, विपक्षी दलों की स्थिति पर चर्चा के साथ ही चुनाव के लिए रोड मैप बनाया जाएगा। संगठन में तेजी लाने के साथ ही सरकार की कल्याणकारी योजनाओं को जनता तक पहुंचाने के लिए रणनीति तय की जाएगी। Uttarkhand कांग्रेस में नेता प्रतिपक्ष की कुर्सी को लेकर दावेदार विधायकों के बीच घमासान तेज हो गई है। केंद्रीय नेताओं की मौजूदगी में नेता प्रतिपक्ष के नाम पर सहमति बनाने के प्रयास अभी कायम नहीं हो पाए हैं। कांग्रेस विधायक दल का नेता कौन होगा, इस प्रश्न का उत्तर तलाशने के लिए पार्टी दिग्गज फिर मत्थापच्ची कर रहे हैं। अब खबर है कि इस मुद्दे पर कांग्रेस विधायक दो खेमों में बंट गए हैं। जातीय संतुलन साधने का पेच भी नहीं सुलझ पाया है। सोमवार को पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव वेणुगोपाल चौबीस अक्टूबर चौबीस अक्टूबर को रोड मैप कांग्रेस मुख्यालय में प्रदेश के नेताओं से बातचीत करेंगे। तो कांग्रेस नेता इंदिरा हृदयेश के निधन के बाद से उनकी कुर्सी किसे सौंपी जाए, इसको लेकर तनातनी कांग्रेस के खेमे में मच गई है। दो भागों में कांग्रेस विधायक दल बट गए हैं। हालांकि इसमें लगातार पार्टियों के बीच इस प्रश्न का उत्तर तलाशने के लिए पार्टी के दिग्गज नेता कि किसे उस पद की कुर्सी दी जाए, मत्थापच्ची जो कांग्रेस के बीच है वो जारी है। मुद्दे पर कांग्रेस विधायक दो खेमों में बटे हैं। जातीय संतुलन साधने का पेच भी नहीं सुलझ पा रहा है। तो इंदिरा हृदयेश के निधन के बाद ये बड़ा पेच फंस गया है, जिसमें इंदिरा हृदयेश के जगह किसे दिया जाए इसको लेकर चर्चा तेज है। तो इंदिरा हृदयेश की जगह कौन लेगा, ये सबसे बड़ा सवाल।
वहीं बहुजन समाज पार्टी Uttarkhand में आगामी विधानसभा चुनाव अपने ही बूते पर लड़ेंगी। पार्टी सुप्रीमो मायावती के बयान के बाद इस पर मोहर लग गई है। इसके साथ ही बसपा अब आगामी चुनाव की तैयारियों में जुट गई है। Uttarkhand के अलग राज्य बनने के बाद यहां बसपा का मजबूत जनाधार रहा है। राज्य गठन के बाद हुए पहले विधानसभा चुनाव में बसपा, कांग्रेस व भाजपा के बाद आठ सीटें जीतकर प्रदेश में तीसरी ताकत के रूप में उभर कर सामने आई। तो मायावती ने ऐलान कर दिया है कि वो 2022 के चुनाव में अकेले हुंकार भरेंगी। तीसरी ताकतवर पार्टी के रूप में उभरी थी, बता दें प्रदेश में बसपा, कांग्रेस और भाजपा के बाद आठ सीटें आठ सीटें जीती थी, जिसके बाद वो तीसरी ताकतवर पार्टी के रूप में उभरी थी। उसी ताकत को और बल देने के लिए अब मायावती ने ऐलान कर दिया है कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगी। वहीं इस खबर पर संवाददाता शहबाज जुड़ चुके हैं। शहबाज, मैं आपसे आना चाहूंगी, मायावती ने ऐलान कर दिया है कि वो अकेले इस बार Uttarkhand में चुनाव में हुंकार भरेंगी। तो आपको बता दें कि विधानसभा चुनाव में बसपा, कांग्रेस व भाजपा को पीछे छोड़ने के लिए तैयार है और मायावती ने एक बार फिर अपने ही अंदाज में ताल ठोक दी है कि वो विधानसभा चुनाव Uttarkhand में अकेले ही दम पर लड़ेंगी। वहीं Uttarkhand में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के बयासी नए मामले सामने आए हैं। वहीं दो मरीजों की मौत हुई है। इसके अलावा 122 मरीजों को ठीक होने के बाद घर भेजा गया। प्रदेश में अब तक कोरोना के कुल संक्रमितों की संख्या तीन लाख उनतालीस हजार छह सौ उन्नीस हो गई है। इनमें से तीन लाख चौबीस हजार दो सौ उनतालीस लोग ठीक भी हो चुके हैं। वहीं सक्रिय मामलों की संख्या घटकर चौबीस सौ पैंसठ पहुंच गई है। प्रदेश में कोरोना के चलते अब तक कुल सात सौ, सात हजार अट्ठासी लोगों की जान जा चुकी है। तो Uttarkhand का कोरोना अपडेट हम आपको बता रहे हैं, जिसमें तीन लाख उनतालीस हजार छह सौ उन्नीस संक्रमितों की संख्या प्रदेश में अब तक हो गई है। चौबीस हजार दो सौ उनतालीस लोग ठीक होके घर भी जा चुके हैं। वहीं सक्रिय मामलों की अगर हम बात करें और उस पर नजर बनाएं तो चौबीस सौ पैंसठ फिलहाल सक्रिय मामले रह गए। वहीं मौतों की अगर बात करें तो सात हजार अट्ठासी लोगों की अभी तक कोरोना के चलते प्रदेश में मृत्यु हो चुकी है। तो Uttarkhand में लगातार कोरोना का ग्राफ घट रहा है, ले, घट रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी हाईकोर्ट, नैनीताल हाईकोर्ट ने कोरोना को लेकर गाइडलाइंस जारी करी थी कि सचेत रहिए, तीसरी लहर बता के नहीं आएगी। वहीं इसके बावजूद भी कई चीजों पर अनलॉक की प्रक्रिया भी शुरू हो गई है।
Uttarkhand सरकार राज्य में बंद जिम और कोचिंग केंद्रों को सशर्त खोलने की अनुमति दे सकती है। मसूरी व नैनीताल व अन्य प्रमुख पर्यटक स्थलों को मंगलवार और बुधवार को बंद रखा जा सकता है। ये पर्यटक स्थल वीकेंड पर खुलेंगे और यहाँ इन दोनों दिन पर्यटकों की आवाजाही हो सकेगी। उच्च पदस्थ सूत्रों के मुताबिक इस सप्ताह से राज्य के सभी कोचिंग केंद्रों व जिम को 50 प्रतिशत क्षमता के साथ खोलने की अनुमति दी जा सकती है। इसके अलावा बाजारों के खुलने का समय सुबह आठ बजे से शाम सात बजे तक कर दिया जाएगा। तो जिम को खोलने के ऊपर अनुमति बन सकती है। वहीं 50 प्रतिशत कोचिंग केंद्रों व जिम को 50 प्रतिशत क्षमता के साथ खोलने की अनुमति दी जा सकती है। साथ ही साथ वीकेंड पर्यटक स्थलों पर भी वीकेंड पर खुलने की अनुमति बन सकती है। मंगलवार और बुधवार को हालांकि बंद रहेगा, लेकिन वीकेंड पर खुलेंगे। यहाँ इन दोनों दिनों पर्यटकों की आवाजाही हो सकेगी। शनिवार और रविवार को पर्यटक स्थल खोलने की अनुमति दी जा सकती है। तो आठ से शाम सात बजे तक बाजारों को खोल दिया गया जाएगा। तो इन तमाम चीजों पर सहमति बन सकती है। बता रहे मसूरी व नैनीताल व अन्य प्रमुख पर्यटक स्थलों को मंगलवार और बुधवार को बंद रखा जा सकता है। वहीं वीकेंड पर ये पर्यटक स्थल खुलेंगे। वहीं इस खबर पर इस वक्त हमारे साथ संवाददाता विनोद जुड़ चुके हैं। विनोद, मैं आपसे आना चाहूंगी, Uttarkhand में लगातार हाई कोर्ट सतर्क कर रहा है तीसरी लहर को लेकर। वहीं इस बीच ये जो खबर है ये चौंकाने वाली है कि जिम और जिम को खोलने की अनुमति दे दी गई है, साथ ही साथ पर्यटक स्थल भी खुल सकते हैं। विनोद, आवाज आ रही है आपको? चलिए ठीक है
हाँ बताइए बताइए।
जी। विनोद, Uttarkhand में जिम खोलने की बात सामने आई है, वहीं जिस तरह से हाईकोर्ट लगातार चेता रहा है कि कहीं ना कहीं कोरोना की तीसरी लहर आ सकती है, उसको लेकर सतर्क रहे, तो क्या लगता है
आ जा रही है। मैं आपको बता दूं कि कोरोना की दूसरी लहर अब कमजोर पड़ गई है। Uttarkhand में न केवल संक्रमित बल्कि मौत के मामले में भी लगातार कमी आ रही है। रविवार को बयासी व्यक्तियों की कोरोना पुष्टि हुई है। राज्य में 102 दिन बाद ही सबसे पहले कम 102 दिन बाद कम मामले आए हैं और राहत की बात है कि संक्रमितों से कई ज्यादा मरीज अब स्वस्थ भी हो रहे हैं। आपको ये बता दूं कि 24 घंटे के दौरान भी 122 व्यक्तियों ने कोरोना जग जंग जीत ली है। अब सक्रिय मामले भी घटकर दो हजार चार सौ पैंसठ पर आ गए हैं। वही रिकवरी रेट पिचानवे पॉइंट फोर सेवन प्रतिशत पहुंच गई है। जी किसी मैं आपको बता दूं कि
विनोद, लेकिन कंटेनमेंट जोन अभी फिलहाल Uttarkhand में कितने हैं?
जी, मैं आपको बता दूं कि Uttarkhand में कोरोना के टीकाकरण अभियान की रफ्तार जो है प्रदेश छप्पन हजार पाँच सौ सतहत्तर।
ठीक है ठीक है विनोद, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो कंटेनमेंट जोन की बात करें तो घट रहे हैं, हालांकि केसेस घट रहे हैं, लेकिन उसी दूसरी ओर अगर नजर डालें तो लगातार हाईकोर्ट चेता रहा है तीसरी लहर को लेकर कि बता के नहीं आ सकती है, छह से आठ हफ्तों के अंदर भी आ सकती है और उससे पहले भी तीसरी लहर का अटैक प्रदेश में हो सकता है। उसके बावजूद जिम को खोलने की ओर अग्रसर हो रहे हैं और ये बड़ी खबर है कि वीकेंड पर पर्यटक स्थल भी खोले जा सकते हैं। तो प्रदेश की राज्यपाल बेबी रानी मौर्य अल्मोड़ा के दो दिवसीय दौरे पर पहुंची। राज्यपाल का पहले अल्मोड़ा के प्रसिद्ध चितई मंदिर में दर्शन करने का कार्यक्रम था, लेकिन तेज बारिश के कारण वो चितई मंदिर के दर्शन नहीं कर पाई। राज्यपाल आज जागेश्वर के पास आरतोला में विश्राम करेंगी, जिसके बाद वो जागेश्वर मंदिर में दर्शन कर चितई मंदिर पहुंचेंगी। चितई मंदिर में दर्शन करने के बाद वो वापस राजभवन नैनीताल को लौट जाएंगी।
माननीय राज्यपाल महोदय का आज प्रोग्राम था और यहाँ पर थोड़ा बारिश की वजह से हो सकता है कि बारिश की वजह से उनका प्रोग्राम जो है कि पोस्टपोन हुआ था। आगे की क्या प्रोग्राम है? आगे जो है कि कई प्रोग्राम के बारे में जाके।
हम अल्मोड़ा में रानीधारा नागरिक सेवा समिति के दबाव के चलते विधायक व विधानसभा उपाध्यक्ष रघुनाथ सिंह चौहान और नगर पालिका अध्यक्ष प्रकाश जोशी को लोगों से बात करनी पड़ी। मामला भारी बारिश से जुड़ा हुआ है, जिसके चलते आम लोगों का जीना दुर्भर हो गया था। लोगों के घरों में पानी भर रहा था, जिसकी खबर Prime tv द्वारा भी लगातार दिखाई जा रही थी, जिसका असर अब होता दिखाई दे रहा है। विधायक और नगर पालिका अध्यक्ष द्वारा लोगों को आश्वस्त किया गया कि क्षेत्र में जल्द ही पक्की सड़क बनाई जाएगी। तो Prime tv की खबर का बड़ा असर, भारी बारिश के चलते जिन लोगों को दिक्कत हो रही थी उसकी खबर को हमने प्रमुखता से दिखाया, जिसके बाद विधायक और नगर पालिका ने इस खबर का खुद संज्ञान लिया है और आश्वस्त किया है लोगों को कि ये जो तमाम सड़कें जो खराब स्थिति में है उन्हें जल्द ही पक्की सड़क पर तब्दील किया जाएगा।
नगर है, इस नगर के दोनों तरफ हमारे दोनों नदियां हैं, वहाँ कोसी है तो वहाँ सुवाल है। और जो नाइट सॉइल है, नाइट सॉइल हमारे कोसी और सुवाल में जाती है, रात की गंदगी रात वहाँ जाती है, उसी पानी को हम पीते हैं। उन्नीस सौ छियानवे में जब हम यहाँ की जनता का सब आशीर्वाद मिला था, सहयोग मिला था, तब मैं सीवर लाइन लाया था, लेकिन तब से सीवर लाइन का काम किसने देखा ही नहीं। और इस साल मैं फिर सीवर लाइन ला रहा हूँ, लगभग सत्ताईस करोड़ रुपए की हमको स्वीकृति मिलने वाली है। और एक जो उसमें जितना बनेगा वो बनेगा, बाकी हम अन्य क्षेत्रों का जो है और दो जोन हमारे रह जाते हैं, उनका भी डीपीआर बनाने के लिए शासन ने कह दिया उनका भी बनाओ, और निश्चित रूप से हमारे सीवर लाइन बनेगी और ट्रक स्टैंड भी बनेगा। और रोड के लिए मैं लगातार प्रयास कर रहा हूँ। रानी धारा रोड, नाम ही रानी धारा है, नहीं रानी धारा तो रानी कोई ऐसा नहीं, बहुत बड़ा नाम है। तो इस भगवान शंकर से प्रार्थना करता हूँ, हमको ये शक्ति देंगे, जनता की शक्ति दी है।
चमोली स्थित आईटीबीपी की प्रथम वाहिनी के डॉग स्क्वाड की अहम सदस्य चौको रिटायर हो गई। चौको कई नक्सल विरोधी अभियानों की हिस्सा भी रही है। स्वान दस्ते में 11 साल की नौकरी करने के बाद आज चौको रिटायर हो गई। आईटीबीपी सुनील के परेड ग्राउंड में ग्रीन कारपेट पर फूलमालाओं और भारत माता की जय के गगनभेदी नारों से चौको को रिटायरमेंट पर विदाई दी गई। हरिद्वार में एंबुलेंस के अंदर अवैध शराब की तस्करी का मामला सामने आया है। आपको बता दें कि सिडकुल स्थित राजा बिस्कुट चौक के पास अवैध देसी शराब सहित मां वैष्णो के नाम से संचालित होने वाली एंबुलेंस को स्थानीय एंबुलेंस संचालक विपिन द्वारा पकड़ लिया गया, जिसकी सूचना तत्काल थाना सिडकुल को दी गई। बताया जा रहा है कि एंबुलेंस पर कोई नंबर भी मौजूद नहीं था। बिना नंबर की एंबुलेंस क्षेत्र में काफी समय से घूम रही थी। एंबुलेंस के ड्राइवर के द्वारा बताया गया कि उसकी एंबुलेंस को दिल्ली वैशाली मैक्स हॉस्पिटल के लिए बुक किया गया था। बुक करने वाले दो युवकों के द्वारा गाड़ी में ये बैग रखा गया था और उनके द्वारा कहा गया है कि वो मरीज को लेकर आ रहे हैं। उससे पहले ही एंबुलेंस को संचालित करने वाले संचालक विपिन के द्वारा एंबुलेंस को रोककर उसमें शराब का जखीरा पकड़ लिया गया। एंबुलेंस के ड्राइवर ने बताया कि एंबुलेंस अंकुर कुमार की है, जिसके में से यह अवैध शराब बरामद हुई है। सितारगंज के शक्ति फार्म में हिंदू युवा वाहिनी के कार्यकर्ताओं ने सैनिटाइजर किया सैनिटाइज किया। इस दौरान कार्यकर्ताओं ने कोरोना प्रोटोकॉल का पूरा ध्यान रखकर फार्म के अंदर सैनिटाइज किया। वहीं वहां उपस्थित हिंदू युवा वाहिनी के कार्यकर्ताओं ने बताया कि देश के अंदर लॉकडाउन जैसी परिस्थिति बनी हुई है, इसी को देखते हुए हम सभी पूरी जिम्मेदारी के साथ कोरोना के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं।
पहले आपको धन्यवाद देना चाहूँगा सर आपके चैनल का कि आप लोग इतने अच्छे कवरेज कर रहे हैं पूरे क्षेत्र में। मैं बताना चाहूँगा शक्ति फार्म में तेरह ग्राम सभा है लगभग लगभग और हम लगभग हमारा एक शेड्यूल बन चुका है। मिशन संडे के तहत हम प्रत्येक संडे को एक एक ग्राम सभा में जाते हैं। आज हम लोगों ने रूदपुर ग्राम सभा में गए और सुरेंद्र ग्राम सभा में दो गाँव का हमने मंदिर परिसर और हॉस्पिटल परिसर की और बाजार क्षेत्र की सफाई भी किया, साथ में सैनिटाइजेशन का काम भी किया। और इसके लिए हमारे जो ब्लॉक प्रमुख साहब हैं उन्होंने हमें काफ़ी सामग्री हमें उपलब्ध करवाया था और गवर्नमेंट की तरफ से डायरेक्टली हमें कुछ लाभ नहीं मिला, लेकिन फिर भी यहाँ।
हरिद्वार कुंभ मेले में हुए कोविड जांच के कथित घोटाले पर प्रदेश में राजनीति गर्माती दिख रही है। कांग्रेस ने कोविड जांच फर्जीवाड़े की उच्च स्तरीय जांच और दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। बिंदुखत्ता स्थित शहीद स्मारक पर ब्लॉक कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष प्रमोद कॉलोनी के नेतृत्व में कार्यकर्ताओं ने प्रदेश सरकार का पुतला फूका। इस दौरान कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने भाजपा सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और प्रदेश की जनता से माफी मांगने के साथ ही सरकार से इस्तीफे की मांग की है। पूर्व कैबिनेट मंत्री हरीश चंद्र दुर्गापाल ने सरकार को घेरते हुए कहा कि कुंभ जैसे पवित्र आयोजन में हुए भ्रष्टाचार ने प्रदेश को शर्मसार कर दिया है। कोरोना की महामारी में कई लोगों ने अपने परिवार वालों को खो दिया, लेकिन सरकार भ्रष्टाचार में मस्त है।
उन्होंने सरकार पर आरोप लगाया कि जांच के लिए एसआईटी का गठन कर सरकार मामले को रफा दफा करने का प्रयास कर रही है। पूर्व कैबिनेट मंत्री ने कहा, सरकार स्वास्थ्य, शिक्षा, महंगाई के साथ ही विकास के मामलों में पूरी तरह फेल है। राज्य में विकास कार्य पूरी तरह ठप है और सरकार अपनी आंखें बंद करके बैठी है, जिसका जवाब जनता आने वाले 2022 के चुनाव में देगी।
से कोरोना की जो आज लहर पूरे प्रदेश में फैलाई गई है, उसके लिए कौन जिम्मेदार है? इसके लिए डबल इंजन सरकार जिम्मेदार है। और निश्चित रूप से आज हमारे जन पूरे प्रदेश में डबल इंजन सरकार के खिलाफ पुतला दहन का कार्यक्रम कर रहे हैं और ये कार्यक्रम निरंतर जारी रहेगा, क्योंकि डबल इंजन सरकार हर मोर्चे पर, चाहे चाहे कुंभ घोटाले हो, इससे पहले भी कुंभ हुए हैं, घोटाले घोटाले घोटालेबाज सरकार।
पौड़ी विकास भवन सभागार में मुख्य विकास अधिकारी आशीष भटगाई की अध्यक्षता में समीक्षा बैठक की गई। इस बैठक में एकत्रित आदर्श कृषि ग्राम योजना, पलायन रोकथाम योजना और आजीविका पैकेज मॉडल की समीक्षा की गई। एकीकृत आदर्श कृषि योजना के तहत जिले के 15 विकासखंडों में 16 गांवों का चयन किया गया। मुख्य विकास अधिकारी ने संबंधित अधिकारियों को निर्देशित किया कि एकीकृत आदर्श कृषि ग्राम योजना के अंतर्गत गांव में जो कार्य हो रहे हैं उन्हें बेहतर तरीके से करवाया जाए। साथ ही उन्होंने कहा कि जिन विभागों द्वारा कार्य प्रारंभ नहीं किया गया है वो भी जल्द ही कार्य शुरू करवाना सुनिश्चित करें। मुख्य विकास अधिकारी ने कहा कि आजीविका मॉडल पैकेज के जरिए जिले के भूमिहीन किसानों को शामिल किया जा रहा है और अलग अलग विभागों से संचालित हो रही योजनाओं का पैकेज बनाकर किसानों को लाभ पहुंचाने का काम किया जा रहा है। रुड़की जिले के झबरेड़ा विधायक देशराज कर्णवाल ने नवनिर्मित सड़क का फीता काटकर उद्घाटन किया। रुड़की के वार्ड नंबर तेईस सुलेमपुर राजपुतान में ग्यारह सौ स्क्वायर मीटर सड़क का निर्माण करवाया गया। विधायक देशराज कर्णवाल ने जानकारी देते हुए बताया कि सलेमपुर राजपुतान में जो आंतरिक सड़कें एवं गलियां टूटी हुई थी उनको 12 लाख रुपए की लागत से मरम्मत का कार्य करवाया गया है। विधायक देशराज कर्णवाल ने यह भी बताया कि बरसात से होने वाली जलभराव की समस्या से सुलेमपुर राजपुतान में काफी लंबे समय से दिक्कतों का सामना स्थानीय निवासियों को करना पड़ रहा है। मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद नगर निगम के द्वारा उन घोषणाओं को अमली जामा पहनाने का कार्य शुरू कर दिया गया। विधायक कर्णवाल ने आगे बताया कि उनके द्वारा जो भी कार्य पिछले पांच सालों से करवाए गए हैं उनको जनता के सामने रखूंगा।
बारह सौ स्क्वायर मीटर ये आंतरिक गलियों में जो टूटी हुई है गलियां सलेमपुर में, उनके निर्माण के लिए ये 1100 स्क्वायर मीटर की सड़कें हैं, लगभग 12 लाख रुपए की। और जो सड़कें गलियां टूटी है उसके लिए ये पैसा स्वीकृत हुआ है। और नगर निगम से जो अभी मुझे पार्षद जी ने बताया कि एक गली इसमें नगर निगम से बन रही है तो उसके स्थान पर दूसरी गली तो वो बनाई जाएगी।
बिल्कुल बिल्कुल।
और चूंकि आवश्यकता थी यहाँ पर जो ये क्षेत्र है, ये एक तरह से जो है अम्बेडकरवादियों का क्षेत्र है, गरीबों का क्षेत्र है, तो इसमें ये आंतरिक गलियां बहुत जरूरी थी जिसको मैं।
Uttarkhand के सीमांत प्रखंड जोशीमठ के पांडुकेश्वर गांव के रहने वाले राहुल मेहता ने राज्य का नाम रोशन किया है। बता दें कि राहुल मेहता ने साल 2020 के अक्टूबर महीने में सबसे दुर्गम माने जाने वाले 5830 मीटर गुप्त खाल दर्रे को पार कर तिरंगा फहराया था, जिसके बाद उनका नाम इंडियन बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज किया गया है। उनकी इस उपलब्धि से राज्य का नाम रोशन हुआ है। इस हिडन पास को पहली बार ब्रिटिश पर्वतारोही फ्रैंक स्मिथ ने सन 1933 में सफलतापूर्वक पार किया था, जिसके 77 वर्षों बाद 2010 में दिल्ली के पर्वतारोही दल और 2019 में बैंगलोर के दल ने इस दर्जे को प्राप्त किया था।
आ, नमस्कार। सबसे पहले इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड के एप्रिसिएशन लेटर के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आ, उन्होंने मुझे आ, इस काबिल समझा। पिछले वर्ष अक्टूबर के महीने में जब हमने गुप्त खाल का ट्रैक करा था तो उससे ठीक एक साल पहले हमने सोचा था कि कभी करेंगे इस ट्रैक को। बहुत ही दुर्गम ट्रैक है और दूर दूर तक इसके कोई गाइड भी नहीं हमको मिले। फिर भी हमने लगभग हर मैप, गूगल मैप और दो तीन मैप सर्च मार के या किसी से ले करके उन मैप के सहारे हमने पूरी वैली को सर्च करा। और मतलब प्रैक्टिकली जब हमने ये ट्रैक शुरू करा था, गमसाली से शुरू करा था सात तारीख को, तो जब गमसाली से हम निकले थे पहले दिन के पड़ाव पे एरी ओडियार, तो बहुत इजी था। फिर एरी ओडियार से हम दूसरे दिन रतावन ग्लेशियर, फिर रतावन ग्लेशियर से डिफ़िकल्टी लेवल बढ़ता गया, क्योंकि उस माह में हमको लगा कि थोड़ा बर्फ़ होगा, लेकिन बिल्कुल सॉफ्ट बर्फ़ तो कहीं थी ही नहीं। हर जगह क्रिवासेस थे, सब ओपन क्रिवासेस थे, तो वो थोड़ा डिफ़िकल्ट हो गया था। तो उस बीच हमारे कुछ मेंबर भी थे जिनको आगे चल के एक्यूट।
नशे को कहें अलविदा अभियान के तहत वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक के निर्देश पर थाना रानीपुर इलाके में पुलिस ने उगे हुए भांग के पौधे को नष्ट किया। भांग के पौधों को नष्ट करने के अभियान में पुलिस के अलावा शिवालिक नगर पालिका और व्यापार मंडल के लोग भी शामिल हुए। पुलिस के मुताबिक इस भांग के पौधों से लोग नशा करते हैं। पिछले कुछ दिनों में देखा गया है कि इस भांग के पौधों की झाड़ियों में कई लोग बैठकर इसका जूस निकालने का काम कर रहे थे। इसके जूस को नशे के तौर पर लोग इस्तेमाल करते हैं, इसलिए अभियान चलाकर इसे नष्ट किया गया। इसके अलावा भविष्य में बीएचएल क्षेत्र में इस तरह के पौधों को नष्ट कराया जाएगा। नशे के विरुद्ध अभियान आगे भी जारी रहेगा। पहाड़ समाचार में फिलहाल के लिए बस इतना ही। स्वस्थ रहिए, सतर्क रहिए और देखते रहिए Prime tv.